परमेश्वर के वचन में से आज हम देखेंगे जो हमारे सामने लूका रचित सुसमाचार उसके 18 अध्याय में से पढ़ा गया है। मैं आप लोगों से ये प्रश्न करना चाहता हूँ कि क्या कभी आपने अपने जीवन में ये अनुभव किया है कि आप बहुत लंबे समय से परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे थे और परमेश्वर ने आपकी प्रार्थना का उत्तर बहुत लंबे समय तक नहीं दिया? या कभी आपने अपने जीवन में ये अनुभव किया कि जब परमेश्वर ने आपकी प्रार्थना का उत्तर आपको नहीं दिया तो आपने हियाव छोड़ दिया या गिव अप कर दिया? आपने कहा कि परमेश्वर मेरी प्रार्थना तो सुन नहीं रहा और आपने प्रार्थना करना बंद कर दिया। या फिर कभी ऐसा आपके साथ हुआ हो कि आपने प्रार्थना करी परमेश्वर से और बहुत लंबे समय तक जब आपको उस प्रार्थना का उत्तर नहीं मिला तो आपने हियाव छोड़ दिया, गिव अप कर दिया और आपकी जो सोच है वो परमेश्वर के प्रति बदल गई। एग्जाम्पल के तौर पर कि पहले आप सोचते थे कि परमेश्वर आपकी प्रार्थनाओं का उत्तर देता है, लेकिन जब प्रार्थना का उत्तर नहीं दिया तो ये मन में आया कि परमेश्वर हमारी प्रार्थना का उत्तर नहीं देता। या कभी आपके मन में ऐसा हुआ हो कि परमेश्वर कब से मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूं लेकिन आप शांत हो, आप मेरी प्रार्थना का उत्तर नहीं दे रहे, कब तक परमेश्वर मैं चिल्लाता रहूंगा या अपनी प्रार्थना आपके सम्मुख लेकर आता रहूंगा। बहुत सारे लोगों के इसी प्रकार के प्रश्न होते हैं प्रार्थना को लेकर और वो कहते हैं कि परमेश्वर हमारी प्रार्थना का उत्तर क्यों नहीं दे रहा, अब हम क्या करें, क्या हम गिव अप कर दें, क्या हमारी जो सोच है, जो हमारी विचारधारा है परमेश्वर को लेकर, उसको बदल दें, या फिर हम अपने जीवन में क्या करें। ये जो पैरेबल जो है, ये जो दृष्टांत आपके सामने आज लूका की किताब उसका 18 अध्याय और उसके एक पद से लेकर 8 पद में से पढ़ा गया है, वहां पर यीशु मसीह अपने चेलों को एक दृष्टांत देते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब ये यीशु मसीह इन लोगों को इस दृष्टांत को बता रहे हैं तो वो ध्यान में रख रहे हैं इस बात को कि अभी तो वो यीशु मसीह अपने चेलों के साथ हैं, लेकिन आने वाले समय में यीशु मसीह अपने चेलों को छोड़कर परमेश्वर के पास चले जाएंगे और यही चेले लोगों के बीच में जाकर सेवकाई को करेंगे। ऐसे समय में उनको क्या करने की आवश्यकता है?
जब वो ये दृष्टांत शुरू करते हैं तो वो इस प्रकार से कहते हैं, 18 के एक पद में जिस प्रकार इस प्रकार से लिखा है, फिर उसने उनके विषय में कि नित्य प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना चाहिए, उनसे ये दृष्टांत कहा। दृष्टांत से को कहने से पहले यीशु मसीह ने यहाँ पर प्रार्थना के विषय में उनसे दो बातें कही। पहली चीज यीशु मसीह ने उनसे कही कि नित्य प्रार्थना करते रहना, और दूसरी चीज यीशु मसीह ने कहा कि हियाव ना छोड़ना। इंग्लिश में लिखा है कि continuously pray and don't give up. लगातार प्रार्थना करते रहना, हमेशा प्रार्थना करते रहना और हियाव ना छोड़ना। अगर हम इसको दूसरे शब्दों में समझने की कोशिश करें तो यीशु मसीह का कहने का मतलब यह था कि प्रार्थना करते रहना और डिस्करेज मत होना, हतोत्साहित अपने जीवन में मत हो जाना, क्योंकि परमेश्वर जो है वो सब चीजों पर कंट्रोल रखता है। जिस परमेश्वर से आप प्रार्थना कर रहे हैं वो परमेश्वर सब चीजों पर अपना अधिकार रखता है, सब चीजों को अपने कंट्रोल में रखता है। गॉड is in control. परमेश्वर सारी चीजों पर अपना अधिकार रखता है। यदि आप व्यवस्था विवरण उसका 31 अध्याय और उसके 8 पद में पढ़ें तो वहां पर परमेश्वर के वचन में इस प्रकार से लिखा है, और तेरे आगे आगे चलने वाला यहोवा है, वह तेरे संग रहेगा और ना तो तुझे धोखा देगा और ना छोड़ देगा, इसलिए मत डर और तेरा मन कच्चा ना हो। जब हम कई बार परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो हम हियाव छोड़ देते हैं और हम सोचते हैं कि परमेश्वर ने हमारी प्रार्थना को नहीं सुना या परमेश्वर हमारी प्रार्थना का उत्तर हमें नहीं दे रहा है। हमारा मन कच्चा हो जाता है और हम धीरे-धीरे परमेश्वर से दूरी बनाने लग जाते हैं। यहां पर यीशु मसीह इन लोगों को यही बात बता रहा है कि always pray and don't give up. निरंतर प्रार्थना करते रहें, लगातार प्रार्थना करते रहें और हियाव ना छोड़ें। अगर हम इस खंड के कॉन्टेक्स्ट के अंदर जाएं, इसके संदर्भ में अगर हम जाएं, तो हम यहां पर एक चीज पाते हैं कि यीशु मसीह इनसे उस समय के विषय में बात कर रहा है जब यीशु मसीह इस दुनिया से चला जाएगा और ये अपनी सेवकाई को लोगों के बीच में करेंगे। और यीशु मसीह इस बात को जानते थे कि जब ये उसकी सेवकाई को इस संसार में रहते हुए करेंगे तो इनको बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, इनके सामने ऑपोजिशन आएगा, लोग, समाज, यहूदी मत इनके अगेंस्ट खड़ा हो जाएगा, बहुत सारे लोग इनको मारने का षड्यंत्र रचेंगे, बहुत सारे लोग इनके विरोध में हो जाएंगे और नाना प्रकार की चीजें इनके साथ की जाएंगी और की गई। लेकिन इन सारी चीजों को करने से पहले यीशु मसीह इनको एक चीज बताता है और वो ये कहता है कि तुम्हें निरंतर प्रार्थना करने की आवश्यकता है और तुम्हें हियाव नहीं छोड़ना। अगर हम इंग्लिश में देखें तो वहां पर एक शब्द का इस्तेमाल किया गया है परसिस्टेंटली, जिसका जो अर्थ होता है कि लगातार या फिर लगन के साथ प्रार्थना करने की आवश्यकता है। और हम इस बात को देखते हैं प्रेरितों के काम में ये लोग लगातार परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे थे और इनकी मिनिस्ट्री जो फ्रूटफुल हुई वो इसलिए हुई क्योंकि ये लगातार परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे थे। जब हम इस दृष्टांत में जाते हैं तो वहां पर एक विधवा स्त्री के विषय में बताया गया है और वहां पर उस विधवा, विधवा स्त्री के विषय में इस प्रकार से लिखा है, अगर तीन पद में पढ़ें, वहां लिखा है कि उसी नगर में एक विधवा भी रहती थी जो उसके पास आ आकर कहा करती थी, मेरा न्याय चुकाकर मुझे मुद्दई से बचा। यहां पर हम इस स्त्री के विषय में देखते हैं कि ये पूरी तरह से उस न्यायी के ऊपर डिपेंड है। पहली चीज तो ये पूरी तरह से उस न्यायी के ऊपर पूरी तरह से निर्भर है कि वो इसका न्याय चुकाएगा। और दूसरी चीज, ये स्त्री जो है असहाय है, हेल्पलेस है। अगर हम अपने विषय में बात करें तो जब हम परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो हमें पूरी तरह से परमेश्वर के ऊपर डिपेंड होने की आवश्यकता है। जब मैं इसके विषय में पढ़ रहा था तो मुझे नहीं पता कि ये किस स्थिति का सामना अपने जीवन में कर रही थी, ये क्या प्रॉब्लम इसके जीवन में थी। लेकिन एक बात मैंने यहां पर देखी कि ये अपने मुद्दई को पनिशमेंट करने के लिए या उसको सजा देने के लिए इस मुद-, इस न्यायी के पास नहीं आ रही है, बल्कि कह रही है कि मुझे मेरे मुद्दई से बचा ले। और जो हमारा परमेश्वर है वो हर एक ऐसी बातों से, ऐसी परिस्थितियों से, ऐसी चीजों से जो हमारे जीवन में हमें परेशान करती है, उन सारी चीजों से बचाने की सामर्थ्य रखता है। तो इसलिए जिस प्रकार से ये स्त्री पूरी तरह से अपने उस न्याय के ऊपर डिपेंड है, उसी तरह से हमें भी पूरी तरह से परमेश्वर के ऊपर डिपेंड होने की आवश्यकता है। और यीशु मसीह इस, अ, इस दृष्टांत के द्वारा यही बताने की कोशिश कर रहा है अपने अपने चेलों को कि तुम्हें पूरी तरह से मुझ पर डिपेंड होने की आवश्यकता है, क्योंकि मैं ही हूं जो तुम्हें तुम्हारी ऑपोजिशन में, तुम्हारी प्रॉब्लम्स में और जो कुछ भी तुम अपने जीवन में फेस करोगे उससे बचाने की सामर्थ्य रखता हूं। आज बहुत से जो पास्टर्स, इवेंजलिस्ट, मिशनरीज बहुत सा ऑपोजिशन अपने जीवन में फेस करते हैं जब वो अपनी सेवकाई को करते हैं। हम उन लोगों के लिए जो उनको सता रहे हैं उनको सजा देने के लिए प्रार्थना नहीं करते, बल्कि हम परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं कि परमेश्वर उन लोगों से, उन सेवकों को बचा और जो लोग उनके साथ बुरा कर रहे हैं उनके जीवन को भी बदल दे, ताकि वो भी प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले हो सकें। लेकिन यहाँ पर जो बताने का जो तात्पर्य है वो ये है कि हमें लगातार हमेशा प्रार्थना करने की आवश्यकता है और हियाव नहीं छोड़ना है। जब हम आगे पढ़ते हैं चार पद में तो वहां पर इस प्रकार से लिखा है, कुछ समय तक तो वो ना माना, परंतु अंत में मन में विचार कर कहा, यद्यपि मैं ना परमेश्वर से डरता और ना मनुष्य की कुछ परवाह करता हूं, तो भी ये विधवा मुझे सताती रहती है, इसलिए मैं उसका न्याय चुकाऊंगा, कहीं ऐसा ना हो कि घड़ी घड़ी आकर अंत को मेरी नाक में दम कर दे। यहां पर हम इस व्यक्ति के विषय में देखते हैं कि ना तो यह परमेश्वर से डरता है, ना यह मनुष्य से डरता है, और यह पूरी तरह से जो मूसा की व्यवस्था है उसके विरोध में अपने जीवन को जी रहा है। और यीशु मसीह यहां पर एक ऐसे व्यक्ति का एग्जाम्पल दे रहे हैं जो व्यवस्था का खुद पालन नहीं करता, लेकिन यहां पर वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि परमेश्वर का जो एटीट्यूड है, परमेश्वर का जो व्यवहार है, परमेश्वर का जो नेचर है, वो इस व्यक्ति के समान नहीं है, बल्कि एक बुरा व्यक्ति जब एक ऐसी स्त्री को जो बार-बार उससे न्याय मांगने के लिए आती है उसकी प्रार्थना का उत्तर दे सकता है, तो हमारा परमेश्वर तो पवित्र परमेश्वर है, सामर्थी परमेश्वर है, वो तुम्हारी प्रार्थना क्यों नहीं सुनेगा। यहां पर परमेश्वर की जो पर्सनैलिटी है, परमेश्वर की जो अपनी खुद की जो इमेज है, उसको एक बहुत बड़ी इमेज बताने की कोशिश की गई है, ना कि इस व्यक्ति के समान परमेश्वर को समझने की कोशिश की गई है। जब एक बुरा व्यक्ति एक स्त्री का न्याय चुका सकता है, उसकी प्रार्थना को सुन सकता है, तो हमारा परमेश्वर जो पवित्र परमेश्वर है वो हमारी प्रार्थनाओं को क्यों ना सुनेगा।
इसलिए यीशु मसीह ने इन लोगों को कहा कि प्रार्थना करते रहें और हियाव ना छोड़ें। क्यों ना छोड़ें? क्योंकि परमेश्वर हमारी ज़रूरतों को जानता है। परमेश्वर इस बात को भी जानता है कि हम किन परिस्थितियों का सामना अपने जीवन में कर रहे हैं, चाहे वो हमारी फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, चाहे वो पारिवारिक समस्या है, चाहे वो हमारे जॉब में समस्या है, या फिर किसी और चीज़ में भी जिसका भी सामना हम अपने जीवन में कर रहे हैं। परमेश्वर इस बात को जानता है कि मनुष्य होने के नाते कई बार हम हियाव छोड़ देते हैं, हम गिव अप कर देते हैं, हम परमेश्वर से दूरी बना लेते हैं। लेकिन वो यहां पर कहता है कि तुम्हें जो अपनी प्रार्थना करने की जो हैबिट है, जो प्रार्थना करने का जो नियम है, है ना, उसमें लगातार बने रहने की आवश्यकता है और ख़ास तौर से विश्वास में बने रहने की ज़रूरत है। ये स्त्री भले ही इस न्याय के पास आ रही थी, लेकिन एक विश्वास इसके अंदर था कि ये जो व्यक्ति है, जो न्यायाधीश है, ये भले ही बुरा इंसान है, लेकिन यही है जो मेरी प्रार्थना का उत्तर देने की सामर्थ्य रखता है, चाहे वो बुराई क्यों ना है। लेकिन उसी प्रकार से हमें भी अपने परमेश्वर पर भरोसा रखने की आवश्यकता है, क्योंकि वही है जो हमारी प्रार्थना का उत्तर देने की आवश्यकता है। इसलिए हमें पूरी तरह से अपने परमेश्वर पर भरोसा रखने की आवश्यकता है। ये जो दृष्टांत है, ये हमें इसी बात की शिक्षा देता है कि हमें हतोत्साहित अपने जीवन में नहीं होना, हमें हियाव नहीं छोड़ना, बल्कि हमें लगातार परमेश्वर से प्रार्थना करने की आवश्यकता है। ये जो दृष्टांत है, ये हमें यही शिक्षा देता है कि हमें परसिस्टेंटली, लगातार परमेश्वर से प्रार्थना करने की आवश्यकता है, क्योंकि परमेश्वर हमारा पिता है। जब हम प्रार्थना करते हैं, हे हमारे पिता, वहां पर एक, एक फादर, एक पिता के रूप में हम परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं। और जब हम परमेश्वर के वचन में लिखा है कि जब बुरे व्यक्ति होकर एक पिता अपने बच्चों की आवश्यकताओं को देना जानता है, तो वो तो हमारा जो स्वर्गीय पिता है वो पवित्र है, जिसकी किसी के साथ भी कंपैरिजन नहीं किया जा सकता, वो हमारी प्रार्थनाओं को क्यों ना सुनेगा। इसलिए लगातार परमेश्वर से प्रार्थना करते रहें और हियाव ना छोड़ें, क्योंकि हमारा परमेश्वर हमारी हर एक परिस्थिति को जानता है। परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सभी को बहुतायत के साथ आशीष दे।